नमस्कार, आप देख रहे हैं ABC INDIA, मैं amit bhobhia। दोस्तों, आज नए बिजनेस के बारे में बात करेंगे। एक ऐसा बिजनेस जिसके अंदर आप पांच हजार रुपए लगाएंगे तो कम से कम पचास हजार रुपए, चालीस हजार रुपए महीने का कमा ही सकते हैं, अगर आपके अच्छे कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, अगर आप किसी से थोड़ा संवाद करने की हिम्मत रखते हैं, अगर आपको जो है मार्केट स्किल थोड़ी बहुत मालूम है, या फिर आप अच्छे बातूनी आदमी हैं, तो ये बिजनेस आप अच्छे से कर सकते हैं। और इस बिजनेस के अंदर आपको केवल पांच हजार रुपए इन्वेस्ट कर रहे होंगे और थोड़ी सी जगह, एक कमरे जितनी जगह बहुत होगी, लेकिन आपके कॉन्ट्रैक्ट्स आपको बनाने पड़ेंगे। वो सब चीजों की क्यों जरूरत पड़ेगी, कैसे पड़ेगी, अभी इस वीडियो में समझते हैं। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं। आपको बता दें दोस्तों कि काम है कप, kullad, लस्सी के kullad, ये सब बनाने का, और इनकी डिमांड दिनों दिन बहुत बढ़ रही है। अब आप कहेंगे कि साहब ये तो कुम्हार बिरादरी के लोग बहुत बनाते हैं, उनका जीवन कहां सुधर गया? तो आपको दोस्तों बता दूं, इस देश में मछली भी बहुत लोग पकड़ते हैं, मछुआरे भी बहुत हैं, वो गरीब हैं, उनका जीवन भी नहीं सुधरा। लेकिन झींगा मछली का काम करने वाले किसान ये दावा करते हैं कि हम बहुत मोटा पैसा कमा रहे हैं, जिनका मछली से कोई लेना देना नहीं, लेकिन वो मछली के व्यापार में आए हैं। और अगर उसके बारे में जानना है तो I card में एक वीडियो है, वो देख लेना, वरना इसी वीडियो के एंड में एक वीडियो मिल जाएगी, वो देख लेना। उसमें आपको, मैं आपको पूरा झींगा फार्म जो होता है झींगा मछली का, वो दिखाऊंगा, वो किसानों के लिए है। लेकिन आप अगर किसान नहीं हैं, जमीन जायदाद वाले नहीं हैं, वैसे बिजनेस करना चाहते हैं तो इसी वीडियो को देखते रहिए। अब आपको दोस्तों बता दूं कि हो र-, हो क्या रहा है कि ये कप जो हैं, लस्सी के कप, दही के कप, कुल जो ये मिट्टी के जितने भी बर्तन हैं, इनकी डिमांड मार्केट में इंक्रीज हो रही है और इसके पीछे कोरोना भी एक बड़ी वजह है। और उसके बारे में गवर्नमेंट ने भी एक कदम उठा दिया है। गवर्नमेंट ने kumhar sashaktikaran yojana शुरू कर दी है और ये जो मशीन आपको दिखाई दे रही है ये गवर्नमेंट दे रही है। पहले बड़े चाक पर कुम्हार बनाया करते थे, लेकिन अब इस मशीन के माध्यम से वो बना सकते हैं। थोड़े टाइम में ज्यादा स्पीड के साथ ये मशीन काम करती है और इलेक्ट्रिसिटी से चलती है। अब ये मशीन आपको गवर्नमेंट प्रोवाइड करवा देगी। kumhar sashaktikaran yojana के तहत जो उद्योग हैं, ग्रामीण उद्योग, खा-, ग्रामीण खादी उद्योग जो हैं, उनके मार्फत ये मशीन आपको मिल जाएगी। अगर ना भी मिले तो पांच हजार रुपए को ज्यादा नहीं है एक नए बिजनेस को सेटअप करने के लिए। बाकी मिट्टी का यूज है, पानी का यूज है, ये तो फ्री का ही सौदा है। अब दोस्तों आपको करना क्या है, आपको kullad बनाने हैं, लेकिन kullad बनाने से पहले रेलवे डिपार्टमेंट के लोगों से संपर्क करना है।
आपके शहर में जहां जहां चाय के ठेले लगते हैं उनसे संपर्क करना है, जहां जहां kullad की चाय फेमस है उन लोगों से संपर्क करना है और उन्हें ये kullad बनाकर प्रोवाइड करवाने हैं। इनका मिनिमम रेट जो है चाय के kullad का मिनिमम रेट पचास पैसे है, यानी सौ रुपए में, पचास रुपए में आपको सौ kullad मिल जाएंगे। लस्सी के जो kullad हैं उसके लिए आप डेढ़ सौ रुपए के अंदर सौ kullad आराम से बेच सकते हैं। मिनिमम प्राइस बता रहा हूं मैं। ऐसे ही दही का, ऐसे ही पानी का है। पानी वाला तो सौ का मिल जाता है, मतलब सौ का सौ मिल जाता है, यानी एक रुपया kullad रहेगा और उसमें पचास पैसे kullad का रहेगा चाय के अंदर, यानी कि ये मिनिमम प्राइस है। लेकिन मैक्सिमम उससे और इंक्रीज आप कर सकते हैं अगर आपकी मार्केटिंग स्किल अच्छी है, आप अच्छे से कोई किसी से कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, मार्केट में थोड़ा कंपटीशन देते हैं तो आप अच्छा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है प्राइस के मामले में। अब इसकी डिमांड क्यों इंक्रीज हो रही है? इसकी डिमांड दोस्तों इसलिए इंक्रीज हो रही है क्योंकि अगर आप चाय पीने जाते हैं तो आप उसे कहते हैं कि कप में मत डाल भाई, क्योंकि कोरोना है, किस में डाल, डिस्पोजल में डाल। डिस्पोजल को पीते वक्त भी आपका माइंड जो है वो उसके अंदर आता है कि यार ये तो कैंसर का घर है, छोड़ इसमें भी मत डाल, मैं घर जाके चाय पी लूंगा। तो बाजार में लोग चाय नहीं पी रहे, चाय का काम रुक गया है। ऐसे में जो ये मिट्टी के kullad हैं ये बड़े फायदे का सौदा है। चाय वाले जब मिट्टी के kullad में डाल के देते हैं तो सामने वाला पी भी लेता है, उसको फेंक भी देता है क्योंकि वो दोबारा यूज नहीं होना, उसको धोने की चिंता नहीं है, वो डायरेक्ट तंदूर से तपा ठंडा हुआ और आपके पास आ गया चाय की दुकान पर, वहां से आगे डिस्ट्रीब्यूट हो गया और पीने वाले ने उसे फेंक दिया तो उसका रीयूज नहीं है, दोबारा यूज नहीं कर रहा। और जिसने रीयूज करना है वो भी इसे तंदूर में तपाता है, तो इसके अंदर कीटाणु रहने के बिल्कुल भी चिंता नहीं है। और कोरोना के कारण इस चीज की डिमांड बढ़ गई है। दस रुपए की चाय पंद्रह की हो गई है, लेकिन उसमें पांच रुपए सामने वाला देता है kullad के। अगर आप एक दो तीन रुपए तक का बेचते हैं और चाय वाला भी उसमें दो रुपए कमा लेता है तो भी आपको बहुत अच्छी कमाई है। अगर आप हजार kullad भी रोजाना बेचते हैं तो अच्छी खासी दिहाड़ी आप बना सकते हैं, यानी पांच सौ रुपए तो मिनिमम बना सकते हैं। लेकिन मेरा मानना है कि अगर आप रेलवे डिपार्टमेंट से, बस स्टैंड से और अपने शहर के कम से कम सात से आठ चाय वालों से भी कांटेक्ट कर लेते हैं, किसी कॉलेज के सामने कोई चाय वाला है, किसी कंपनी के सामने, किसी बैंक के सामने चाय वाला है, अगर उससे कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं तो आपको इसमें मोटी कमाई हो सकती है, इसमें अच्छा पैसा कमा सकते हैं और इसमें कुछ ज़्यादा मेहनत नहीं लगती, बहुत स्पीड से ये kullad जो हैं डिज़ाइन हो जाते हैं। तो दोस्तों आप जाइएगा kumhar sashaktikaran yojana के तहत अपना रजिस्ट्रेशन करवाइएगा और ये मशीन खरीद लीजिएगा अगर आपने ये बिजनेस करना हो। रजिस्ट्रेशन करवा लेंगे तो अगर आपके अंदर कोई और स्किल है, मतलब अब हाथी घोड़े वो सब बनाते हैं, कुम्हार वो भी बनाते हैं, अगर वो भी बनाना जानते हैं तो आपका वो चीज़ या वो कप भी डायरेक्ट खादी उद्योग में भी बिक सकता है, खादी इंडिया जो है उसको खरीदेगा। तो यहाँ पर आपकी जो आपका ये मटेरियल है इसको बेचने में काफ़ी आसानी होगी। अच्छा बिजनेस है, थोड़े पैसे में शुरू हो सकता है, लेकिन इसके लिए अच्छे कॉन्ट्रैक्ट आपको बनाने पड़ेंगे।
खैर, इसके रिगार्डिंग कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा। ये वीडियो जो आपको दिखाई दे रही है, ये वीडियो जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम लोगों ने आपको झींगा मछली के बिजनेस के बारे में बताया है। अगर पूरा एपिसोड 20 मिनट का उस किसान के साथ देखना है तो ये वीडियो देख लीजिएगा, और वरना ये वीडियो देख लीजिएगा। ये दोनों ही वीडियो झींगा के बारे में है। और देखते रहिए ABC INDIA, आपकी आवाज़ आपका विश्वास।